Hello and welcome to Uppnews. मेरा नाम तोहिदुर रहमान है, मैं हूँ टीम UppSkill से। और UppNews wo section है जहाँ पे हम लोग जो है इस हफ्ते से digital marketing से रिलेटेड जो भी News है, अपडेट्स है, वो यहाँ पे शेयर करते हैं और उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जो है यहाँ पे हेडलाइंस बता देता हूँ कि क्या-क्या मैं यहाँ पे जो है आज शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले जो है गूगल ने यहाँ पे Disavow Tool का जो है माइग्रेशन Search Console में कंप्लीट कर लिया है। Instagram में जो है अब यहाँ पे आप कीवर्ड्स की मदद से जो है सर्च कर पाएंगे। गूगल ने अपने remove outdated content tool को यहाँ पे कर दिया है अपडेट। ट्विटर में अब होने जा रहे हैं Carousel Ads की डेब्यू। Google Guaranteed Badge जो है वो आपके Google Maps Listings में अपीयर होने स्टार्ट हो जाएंगे। और यूट्यूब जो है यहाँ पे कर रहा है Audio Ads को लॉन्च। क्या है पूरी खबर उसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा। बात करें यहाँ पे सबसे पहले News की, तो गूगल ने यहाँ पे अनाउंस कर दिया है कि उनका जो डिसअवाउ लिंक्स टूल है वो फाइनली माइग्रेट होने जा रहा है, जो उनका नया Search Console interface है वहाँ पे, जहाँ पे अब जो है आपको इंप्रूवमेंट्स भी इसमें देखने को मिलेंगे। गूगल ने जो है यहाँ पे अपना जो सपोर्ट पेज है उसको भी जो है यहाँ पे अपडेट कर दिया है, जहाँ पे कुछ नए गाइडेंस जो है आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि डिसअवाउ लिंक टूल क्या है। तो डिसअवाउ लिंक टूल जो है वो एक तरीका है पब्लिशर्स के लिए जो कि गूगल को सिग्नल कर सकते हैं कि भाई जो भी स्पैमी लिंक्स है उनके साइट पे उनको यहाँ पे काउंट नहीं किया जाए। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि ये जो Disavow Tool है इसको पब्लिशर्स ने गूगल से तब मांगा था जब यहाँ पे गूगल ने पेंगुइन एल्गोरिदम जो है यहाँ पे वो लेकर आए थे। शुरुआती में तो गूगल ने इसको रेजिस्ट किया था देने से, लेकिन यहाँ पे जो है काफ़ी दिक्कतें हो रही थी। और कैसी दिक्कतें मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो है गूगल का जो पेंगुइन एल्गोरिदम है वो एक लिंक एल्गोरिदम था जो कि जो है पीनलाइज करता था उन साइट्स को जिसमें जो है स्पैमी लिंक्स पाए जाते थे। अब इसके वजह से जो है बहुत सारे पब्लिशर्स ने जो है अपना जो ट्रैफिक है वो यहाँ पे लूज़ कर दिया और बहुत सारे पब्लिशर्स इस इंतज़ार में भी थे कि भाई वो लोग कुछ कर नहीं सकते थे, तो उन्होंने जो है वेट किया कि भाई ये जो एल्गोरिदम है पेंगुइन एल्गोरिदम ये रिफ्रेश होगा उसके बाद वो लोग कुछ कर पाएंगे। लेकिन इसके वजह से पब्लिशर्स बहुत ज़्यादा नाखुश भी इसलिए थे क्योंकि पब्लिशर्स को जो है यहाँ पे हर एक साइट ओनर को जो है कॉन्टैक्ट करना था उनको, जिनसे उन्होंने जो है उस लिंक को परचेज़ किया था उसको हटाने के लिए। वहीं पे मैं बता दूं कि बहुत सारे साइट्स तो ऐसे भी थे जिन्होंने लिंक्स को परचेज़ किया था और वो लोग जो है यहाँ पे भूल गए थे, तो उनको भी जो है यही चीज़ करना था कि उन्होंने भी आ, क्योंकि पेंगुइन एल्गोरिदम जो है उनको भी पीनलाइज कर रहा था तो सेम काम उन्हें भी करना था। लेकिन कुछ केसेस में ये भी देखा गया कि बहुत सारे लिंक्स ऐसे जो परचेज नहीं किए गए थे, बट जस्ट because कि वो सस्पिशियस दिख रहे थे उसको भी यहाँ पे जो गूगल का जो पेंगुइन एल्गोरिदम है वो, वो यहाँ पे उसको पीनलाइज कर रहा था। इतनी सारी दिक्कतों के बाद जो है यहाँ पे एसईओ कम्युनिटी जो है उन्होंने यहाँ पे प्रैक्टिकली जो है उन्होंने एकदम बैक किया था गूगल से कि भाई आप जो है हमें आ, कोई ऐसा तरीका दीजिए कि जो लिंक्स है उसको यहाँ पे डिसअवाउ कर सके। जिसके बाद गूगल ने इसको रियलाइज़ किया कि हाँ भाई इसकी ज़रूरत है, इसकी महसूस समझी और इस टूल को जो है यहाँ पे उन्होंने रिलीज़ कर दिया। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ कि जो ये डिसअवाउ लिंक टूल है इसमें क्या इंप्रूव किया गया है। तो गूगल ने जो है यहाँ पे तीन ऐसे इंप्रूवमेंट्स के बारे में बताया। सबसे पहला तो यह है कि इसका जो इंटरफेस है उसको इंप्रूव कर दिया गया है। मैं वहीं पे बता दूं कि अब जो भी आप डिसअवाउ फाइल है उसको डाउनलोड कर पाएंगे एज अ टेक्स्ट फाइल। वहीं पे जो तीसरा यहाँ पे अपडेट बताया गया है वो ये है कि जो भी अपलोडेड फाइल्स हैं उनकी जो एरर रिपोर्ट्स हैं वो अब टेन एरर्स तक ही जो है वो लिमिटेड नहीं है, आप उससे ज़्यादा यहाँ पे जो है कर पाएंगे। बात करें यहाँ पे दूसरे न्यूज़ की, तो अब जो है Instagram यहाँ पे एक नई जो है इसको आप फीचर कह लें या जो भी कह सकते हैं, अपडेट कह सकते हैं, वो यहाँ पे ऐड कर रहा है, जहाँ पे अब आप जो है कोई भी कंटेंट को आप कीवर्ड्स के मदद से सर्च कर पाएंगे। इससे पहले क्या होता था कि आप सिर्फ जो हैशटैग्स की मदद से सर्च करते थे, लेकिन अब जो है कीवर्ड्स की मदद से भी आप इसको सर्च कर पाएंगे। जहाँ पे मैं आपको बता दूं कि Instagram जो है इस सर्च फंक्शनैलिटी को अपग्रेड कर रहा है और यहाँ पे जो है वो जितने भी यूज़र्स हैं उनको जो भी कीवर्ड्स के मदद से जो भी आपको कंटेंट सर्च करना है वो पहली बार ऐसा कुछ अलाउ कर रहा है। मैं आपको बता देता हूँ, अब तक क्या होता था कि आप जो है या तो किसी कंटेंट को hashtag, location, tags, user name या फिर प्रोफाइल नेम से सर्च कर सकते थे, जिसके वजह से ऐसा होता था कि इतना सारा कंटेंट होने के वजह से कुछ जो रेलेवेंट कंटेंट होता था जो एक्चुअल में काम का हो सकता था वो यहाँ पे छूट जाता है। लेकिन अब इसके वजह से जो है यूज़र जो है यहाँ पे पोस्ट्स को जो है वो बेहतर तरीके से सर्च कर पाएंगे कीवर्ड्स की मदद से, जहाँ पे फ़ोटो और वीडियो कैप्शंस भी अपीयर हो सकते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि जो ये Instagram Keyword सर्च है वो कैसे काम करता है। तो मानिए कि मेरे को जो है यहाँ पे सर्च करना है होम ऑफिस इंस्पिरेशन, तो मैं जो है यहाँ पे simple home office inspiration type कर दूंगा, जहाँ पे मेरे को जो है सिर्फ हैशटैग पे रिलाई नहीं रहना, मैं हैशटैग नहीं लगाऊंगा। वो टाइप करने के बाद जो भी रिलेटेड पोस्ट होगा उस Keyword से रिलेटेड वो यहाँ पे मेरे को शो कर देगा। वहीं पे ये जो है अभी तक क्लियर नहीं है कि Instagram जो है किसी भी पोस्ट को, मतलब जो भी वो Keyword आप लगा के सर्च करेंगे उसको दिखाने से पहले वो किन चीज़ों का जो है ध्यान रखेगा कि हाँ, क्योंकि यहाँ पे जो है आप जो सर्च करने जा रहे हैं वो पोस्ट जो है अब हैशटैग्स पे रिलाई नहीं करेगी। वहीं पे मैं बता दूँ कि Instagram जो है वो कैप्शंस को यूज़ करेगा, जहाँ पे जो भी Keyword सर्चेज होंगे उनकी मदद से जो है वो शायद आपको यहाँ पे पोस्ट जो है दिखा देगा। लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चंस रहते हैं कि जो आप सर्च करेंगे Keyword, क्या वो जो पोस्ट दिखाया जाएगा वो एग्जैक्ट मैच होगा, और क्या जो है Instagram का एल्गोरिदम है जो भी सिनोनिम्स होते हैं क्या उनको यहाँ पे समझ पाएगा, और क्या यहाँ पे जो है एआई और मशीन लर्निंग इन्वॉल्व होगी, जहाँ पे जो एल्गोरिदम है यहाँ पे जो भी इमेज वो शो करेगा उसमें क्या दिखाया जा रहा है, क्या डिपिक्ट कर रहा है, वो यहाँ पे समझ पाएगा कि नहीं। ये सारे क्वेश्चन जो है अभी इनके आंसर्स मौजूद नहीं है। लेकिन Instagram की एक कंपनी ऑफिशियल ने ही बताया है कि यहाँ पे जो है बहुत सारी चीज़ें जो है फैक्टर्स यहाँ पे कंसिडर किया जाता है कि टाइप ऑफ कंटेंट कैसा है, उसमें जो है कैप्शन जो है वो कैसे हैं और किस टाइम पे उसको पोस्ट किया गया था, और भी बहुत सारी चीज़ें। वहीं पे उन्होंने ये भी कंफर्म किया है कि यहाँ पे जो है Instagram मशीन लर्निंग की मदद लेता है, जहाँ पे वो जो भी हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ कंटेंट है वो आपको यहाँ पे जो है शो करता है और जो भी आपके Keyword होगा उससे रेलेवेंट कंटेंट ही आपको जो है वो यहाँ पे शो करेगा। हालांकि इसमें इमेज रिकग्निशन का यूज़ होता है कि नहीं, उसका इन्वॉल्वमेंट है कि नहीं, इसके बारे में उन्होंने कुछ क्लियरली नहीं बताया। बात करें यहाँ पे अगली खबर की, तो भाई गूगल जो है यहाँ पे अपना जो भी remove outdated content tool है Search Console में, उसको यहाँ पे वो अपडेट करने में लगा हुआ है और यहाँ पे जो है आपको कुछ नया यूज़र इंटरफेस भी देखने को मिलेगा। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि ये जो remove outdated content tool है, इसके वजह से जो भी साइट ओनर्स हैं वो यहाँ पे जो भी URLs है उसको रिमूव करना चाहते हैं अपने साइट से, जिसको वो लोग ओन नहीं करते हैं, इसके लिए जो है वो यहाँ पे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपको जो है जो भी Search Console में जो रिमूव कंटेंट टूल है उसके साथ इसको आपको कंफ्यूज नहीं होना है। रिमूव कंटेंट टूल अलग है और remove outdated content tool जो है वो बिल्कुल अलग है, उसको अलग तरीके से डिज़ाइन किया गया है। जहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो रिमूव कंटेंट टूल है वो साइट ओनर्स के लिए डिज़ाइन किया गया है, जहाँ पे वो लोग जो भी अपने जो सर्च रिजल्ट में जो पेजेस हैं उसको यहाँ पे वो लोग जो है रिमूव कर सकते हैं। वहीं पे जो remove outdated content tool है वो यहाँ पे डी इंडेक्सिंग करने के लिए जो भी आपके वेबसाइट के पेजेस हैं उसको डी इंडेक्सिंग करने के लिए उसको रिक्वेस्ट डाली जा सकती है, उसके लिए यहाँ पे यूज़ होता है। फिर बात कर लेते हैं कि जो remove outdated content tool है उसमें क्या चेंज हुआ है। यहाँ पे जो है अब आपको एक रिफ्रेश इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे जो एग्जिस्टिंग कैपेबिलिटीज़ है उसको जो है यहाँ पे यूज़ करने में और भी आसान कर दिया गया है। जहाँ पे जो कैपेबिलिटीज़ है remove outdated content tool की वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुई है, जिसकी वजह से जो भी एस है और जो साइट ओनर्स हैं उनको कोई भी जो उनकी फंक्शनैलिटी है वहाँ पे वो लूज़ नहीं होगी, उनको घबराने की ज़रूरत यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। वहीं पे मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि ये जो है आपका पुराना इंटरफेस है और ये जो है आपका नया इंटरफेस है, जहाँ पे जो है गूगल ने इसके लुक एंड फील को एकदम ही अपडेट कर दिया है। वहीं पे इसको जो है मोबाइल डिवाइसेस के लिए बेटर तरीके से जो है ऑप्टिमाइज़ किया गया है, जहाँ पे अब जो है अगर आप ऑन the go अगर किसी आउटडेटेड कंटेंट को रिमूव करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे आप रिक्वेस्ट जो है कर पाएंगे। बात करें यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ की, तो यहाँ पे जो है ट्विटर अब कराउजल एड्स का जो है अपडेट वो रोल आउट कर रहा है, जहाँ पे आप जो है आप हॉरिजॉन्टली स्वाइपेबल इमेजेस और एड जो है यहाँ पे आप ऐड कर पाओगे। जहाँ पे ये बताया गया कि इस कराउजल एड्स में जो मार्केटर्स हैं यहाँ पे वो दो से लेकर छः इमेजेस और वीडियोस यहाँ पे जो है यूज़ कर पाएंगे। कराउजल एड्स को जो है डिज़ाइन किया गया है जितने भी बिजनेसेस हैं उनको यहाँ पे उनके जो गोल्स हैं उसको मोर इफेक्टिवली रीच करने के लिए, जहाँ पे वो लोग जो है इसके थ्रू पोटेंशियल जो कस्टमर्स हैं उनके साथ एंगेज कर पाएंगे। और ये जो है एक नया और इंटरैक्टिव एड फॉर्मेट होने वाला है, ऐसा जो है ट्विटर ने बताया। वहीं पे ट्विटर ने ये बताया कि इस कराउजल एड फॉर्मेट में जो है आपको एज टू एज डिज़ाइन देखने को मिलेगा। वहीं पे थर्ड पार्टी मेजरमेंट रिपोर्टिंग भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, एक्सेसिबिलिटी सपोर्ट होगा और यहाँ पे जो है कुछ नए रिपोर्टिंग फीचर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जांपल जो भी इंडिविजुअल कराउजल कार्ड है उसकी परफॉर्मेंस आप जो है यहाँ पे ब्रेक डाउन करके देख पाएंगे। इसके अलावा जो कराउजल के अंदर ही कितने स्वाइप्स हुए हैं वो भी आप यहाँ पे जो है देख पाएंगे। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि कराउजल एड जो है वो आपको एक इमर्सिव एक्सपीरियंस प्रोवाइड करवाएगा, जहाँ पे जो भी मार्केटर है वो लोगों को अपने ऐप पे या फिर अपने वेबसाइट पे भी जो है वो लेके जा सकता है, जहाँ पे इन एड्स की मदद से जो है वो डिफरेंट प्रोडक्ट्स के जो है जो भी हाईलाइट्स है वो यहाँ पे शो कर सकता है, किसी भी प्रोडक्ट का कोई भी फीचर जो है उसको हाईलाइट कर सकता है यहाँ पे, और या फिर इनके मदद से जो है आप अपने जो ब्रांड की जो स्टोरी है वो भी यहाँ पे आप बता पाओगे। वे पे मैं बता दूं कि जितने भी यहाँ पे ट्विटर एडवर्टाइजर्स हैं वो सारे एलिजिबल है यहाँ पे क्राउजल एड्स को क्रिएट करने के लिए। आपको जो है ये ट्वीट कंपोजर में जाके, जो कि आपके एड्स मैनेजर में होता है, वहाँ से आप इसको क्रिएट कर पाओगे, या फिर किसी भी एड्स एपीआई का यूज़ करके भी आप इन कराउजल एड्स को क्रिएट कर पाओगे। मूव करते हैं हम अपनी नेक्स्ट खबर की ओर। तो यहाँ पे जो है गूगल का जो गारंटीड बैज है वो अब आपको जो लोकल सर्विसेज एड्स है उसके अलावा भी आपको दूसरी जगहों पर देखने को मिलेगा। गूगल का ये कहना है कि वो लोग ये टेस्ट कर रहे हैं कि जो कंज्यूमर्स है वो कैसे इसके प्रति जो है रिएक्ट करते हैं, वो यहाँ पे देखना चाह रहे हैं। वहीं पे मैं बता दूं कि गूगल जो है यहाँ पे एक बिग पुश वो कर रहा है यहाँ पे लोकल सर्विसेज एड्स को, जहाँ पे इन्होंने जो है ट्रस्ट सर्टिफिकेशन जो है यहाँ पे उन्होंने क्या बोलते हैं उसको इंक्लूड किया है दो कैटेगरीज में। एक तो है गूगल गारंटीड जो कि होम सर्विसेज के लिए है, और दूसरा है आपका गूगल स्क्रीन जो कि प्रोफेशनल सर्विसेज के लिए है। फिर मैं बता दूं कि कंपनी ने जो है रिसेंटली ही Google Guaranteed Badge को जो भी आपके बिजनेसेस हैं उनको यहाँ पे अवेल करना शुरू किया, देना स्टार्ट किया है, जहाँ पे वो लोग जो है इसके लिए कुछ मंथली फ़ी यहाँ पे चार्ज करने वाले हैं। और मैं बता दूं कि ये जो है आपके लोकल सर्विसेज एड्स है उसके बाहर जो है ये किया जा रहा है। इसके अलावा यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि गूगल का जो गारंटी बैज है वो आपके प्रोफाइल पे जो है जो ऑर्गेनिक ट्रैफिक है उसको यहाँ पे बढ़ाने में मदद करेगा, और इसके वजह से जो एल एस ए मतलब लोकल सर्विसेज एड जो एडवर्टाइजर्स हैं उनको यहाँ पे जो है ज़्यादा वैल्यू ऑफर करेगा, और इसके वजह से जो एडिशनल ऑर्गेनिक क्लिक है या फिर लीड्स है वो यहाँ पे बढ़ जाएंगी, ऐसा गूगल का मानना है। यहीं पे गूगल ने यह भी कहा है कि जो गूगल का गारंटीड बैज है वो अगर किसी प्रोफाइल पे देखेगा या फिर किसी भी लोकल पैक में, तो जो कंज्यूमर का जो ट्रस्ट है वो यहाँ पे बढ़ जाएगा, और इसके वजह से जो है जो सी टी आर है उसमें यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। इसके अलावा मैं बता दूं कि एल एस एस जो है वो पोटेंशियली डिसरप्टिव प्रोग्राम है बहुत सारे लोकल एडवर्टाइजर्स के लिए, क्योंकि एल एस एस में जो है ये सिंपल है और ज़्यादा फुल प्रूफ है। यहाँ पे जो आपके traditional Google text ad campaign है उनके मुकाबले यहाँ पे जो है बिडिंग के मुकाबले जो है इसमें कोई कीवर्ड्स की ज़रूरत नहीं होती, कोई एक्सटेंशन या फिर कोई ऐड कॉपी की जो है यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ती है। और इसमें जो एट्रीब्यूशन है वो काफ़ी कम इशू का होता है, क्योंकि जो कॉन्टैक्ट या फिर ट्रांजैक्शन होता है वो आपका यहाँ पे जो है लैंडिंग पेज में ही वो आपका हो जाता है, जो कि एक इफेक्टिव क्लोज लूप की तरह से काम करता है। वहीं पे बात करें अब यहाँ पे अगली खबर की, तो यहाँ पे जो है गूगल अब ऑडियो एड्स यहाँ पे इंट्रोड्यूस करने जा रहा है, जहाँ पे उनको ये बताया गया है कि जो यूज़र्स है वो जिस तरीके से प्लेटफॉर्म के साथ आप एंगेज कर रहे हैं, इस वजह से जो है यहाँ पे वो लोग इसको लॉन्च करने जा रहे हैं। जहाँ पे अब यूट्यूब का ये कहना है कि जो यूज़र्स है वो यहाँ पे वीडियो के मुकाबले जो है यहाँ पे ज़्यादा ऑडियो सेंट्रिक कंटेंट को जो है कंज्यूम कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि Youtube Audio Ads है क्या, मतलब कैसे ये जो है काम करेगा। तो Youtube Audio Ads जो है वो एक तरीके से वॉइस ओवर मैसेज डिलीवर करेगा आपको, जहाँ पे आपका कोई सिंपल सा इमेज आएगा या फिर कोई भी एक ग्राफिक आपको या फिर एनिमेशन वगैरह शो किया जाएगा और वो आपको ऑडियो फॉर्मेट में ही सुनाई देगा। मैं आपको अगर आसान भाषा में समझाऊं तो अगर आप स्पॉटिफाई यूज़ करते हैं स्पॉटिफाई में आपने देखा होगा कि कैसे एड्स आते हैं, उसी तरीके से जो है ये प्लेटफॉर्म भी काम करने वाला है। इसमें कुछ ज़्यादा कुछ अलग नहीं है, नया नहीं है, सेम वैसे ही ये जो है काम करने वाला है। जहाँ पे कुछ अगर मैं यहाँ पे आपको आंकड़ों की बात करूँ तो यूट्यूब ने बोला है कि उन्होंने इसको कई महीने तक तो अल्फ़ा टेस्टिंग की है, जहाँ पे यूट्यूब को ये पता चला है कि 75% जो मेजर्ड ऑडियो एड कैंपेन्स हैं वो जो है यहाँ पे बेहतर तरीके से ब्रांड अवेयरनेस को फैलाने में मदद करते हैं। वहीं पे उन्होंने ये बताया कि ये जो है ऑडियो एड जो है अभी बीटा स्टेज में है और ये जो है आपके ऑप्शन के लिए अवेलेबल है गूगल एड्स में, और डिस्प्ले और वीडियो 360 एंड सीपीएम बेसिस में भी ये आपका अवेलेबल है। वहीं पे ये ऑडियो कैंपेन जो है आपको उसी तरीके से एडवर्टाइजर्स को जो है ऑफर करते हैं, जहाँ पे जो है सेम ऑडियंस टारगेटिंग ऑप्शन होने वाले हैं, आपके बिडिंग स्ट्रेटजीज भी सेम होंगी और जो ब्रांड लिफ्ट मेजरमेंट कैपेबिलिटीज़ हैं वो आपका यूट्यूब वीडियो के कैंपेन्स के मुकाबले ही होने वाला है। वहीं पे यूट्यूब ने ये कहा है कि जो म्यूज़िक स्ट्रीमिंग है वो आपका जो है यहाँ पे इस पैंडमिक के वजह से भी, क्योंकि लोग लॉकडाउन में थे तो वो बढ़ा है, लोगों ने जो है खूब पॉडकास्ट सुने हैं, खूब गाने सुने हैं, इसके वजह से वो इस फीचर को जो है वो लेके आ रहे हैं। वहीं पे उनका यहाँ पे ये कहना है कि वो जो यूट्यूब एड्स है वो लोग ASMR जो आपका कंटेंट होता है, जो बताया जा रहा है कि यहाँ पे second most popular YouTube query है, जहाँ पे इसके 3.2 मिलियन सर्चेज हैं। तो और जो third most popular world wide जो है ये आ, क्या बोलते हैं सेगमेंट है, जहाँ पे इसके 13.9 मिलियन सर्चेज है। तो उन्होंने बोला है कि वो ASMR videos में जो है इसको इंसर्ट करेंगे एड्स को। हालांकि ये जो है चीज़ काफ़ी ट्रिकी होने वाली है, क्योंकि ये जो ASMR videos होते हैं, ये जो जो आपके जो भी म्यूज़िक होता है वो लोगों को जो है रिलैक्स और सुलाने में जो है मदद करता है, लेकिन उसके बीच में अगर एड्स आएगा तो वो कैसे काम करेगा वो तो खैर यूट्यूब किस तरीके से फिगर आउट करता है इस चीज़ को वो लोग अभी नहीं बता रहे, वो तो बाद में ही इस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। बाकी इसके और अगर डिटेल्स आपको जानने हैं तो जो ऑफिशियल सपोर्ट पेज है यूट्यूब का, वहाँ पे आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो दोस्तों बस आज के इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको जो है पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, किसी के साथ शेयर कर दीजिएगा जिसको आपको लगता हो कि भाई यूज़फुल रहेगा उसके लिए, तो उसके साथ शेयर भी कर देना। आपके कोई सुझाव हो, कुछ कोई क्वेरीज वगैरह हो तो आप उसको जो है कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी चैनल पर पहली बार आया तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए UppSkill को। Thanks for watching.